हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ पे बात करने वाले हैं MNT versus triple S के बीच में जो लेजेंड्स लीग का ये मुकाबला खेला जाने वाला है। फुल फैंटेसी प्रीव्यू, किस तरीके से आज आपको अपनी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की टीम बनानी चाहिए, लॉजिकल तरीके से समझेंगे, जो आपको बहुत मदद देगा आपकी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की टीम बनाने में। ये जो मुकाबला है मौलाना आज़ाद स्टेडियम जम्मू के ग्राउंड पे खेला जाएगा। कैसा रहता है ये विकेट, देखो यहाँ पर ना अभी तक कोई मुकाबला नहीं खेला गया। ये रेनोवेट हुआ था 2019 में, अभी ये इंटरनेशनल मैचेस के लिए तैयार हुआ है। तो ऐसा कोई मैचेस नहीं है प्रीवियस मैचेस जो मैं आपको दिखाऊं, जो कि रेपुटेटेड मैचेस हो, लेकिन एक चीज़ है जो कि यहाँ पे अच्छा खासा बाउंस मिलता है, ठीक है, बल्लेबाजों के लिए थोड़ा ठीक ठाक रहेगा और इवनिंग टाइम है तो शाम में थोड़ा बहुत ड्यू भी देखने मिलेगा, तो टीमें ना चेस करने का फैसला लेती है ड्यू टू ड्यू, ठीक है। तो ये चीज़ है, बस इतनी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। लेकिन ये कोई ऐसा नहीं है कि मैचेज में उसके बेस पे मैं बता रहा हूँ, जो रेनोवेट होने के बाद जो न्यूज़ आई है कि यहाँ पे अच्छा बाउंस मिल सकता है, ठीक है, वो चीज़ें मैंने आपको बताई है, तो वो चीज़ समझ के चल रहा है। अब दोनों टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल देखो, मणिपाल टाइगर्स अपना दोनों मैच जीत कर आ रही है, साउदर्न सुपरस्टार्स अपने दोनों मैच हार कर आ रही है। यहाँ पर तीन लेफ्ट हैंडर है, यहाँ पर जो ऑफ स्पिनर है वो हरभजन सिंह है, यहाँ पर मैक्सिमम राइट हैंडर है, यहाँ पर जो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है विपुल शर्मा, अब्दुल रजाक, पवन नेगी, चटरंगा डिसिल्वा, ये चार जो है इनके लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। आप देखो MNT की प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं विद रिसेंट स्कोर और इंपॉर्टेंट प्लेयर। यहाँ पर आप देखो बारह प्लेयर्स दिख रहे होंगे, क्योंकि इंपैक्ट प्लेयर वाला रूल है यहाँ पे भी जो आईपीएल में होता है। तो अगर इनकी फर्स्ट बल्लेबाजी होगी तो ये हैमिल्टन मसाकाद्जा को खिलाएंगे, अदरवाइज ये लोग बॉलिंग के टाइम पे प्रवीण गुप्ता, और जब सेकंड इनिंग में आएंगे तो प्रवीण गुप्ता को इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे सब्स कर देंगे एंड यहाँ पे ये खेलने आ जाएंगे। लास्ट मैच में रिटायर्ड आउट हुए थे, तो अगर इंजरी वगैरह प्रॉब्लम होगा, मैंने आधा ही मैच देखा था लेकिन उस टाइम पे मैं मैच नहीं देख रहा था जब इनको रिटायर्ड हर्ट किया गया, तो अगर ये इंजर्ड होंगे तो शायद ना भी खेले। अभी के लिए मैं मान के चल रहा हूँ कि खेलेंगे, ठीक है, या फिर रेस्ट भी दिया जा सकता है क्योंकि ये लोग सीनियर्स खिलाड़ी है। परफॉर्मेंस देखो, उथप्पा का परफॉर्मेंस अच्छा है, चैडविक वॉल्टर ने शतक बनाया लास्ट मैच में, हैमिल्टन मसाकाद्जा ने अच्छा स्कोर किया हुआ है, थिसारा परेरा बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहे हैं, अवाना ने अच्छा किया, हरभजन सिंह ने अच्छा किया, मकलैनेगन ने एक विकेट, यहाँ पर इमरान खान ने अच्छा किया है, रन्स भी बनाए, विकेट्स भी निकाले, तो ये ध्यान रखना है। और डी ग्रांडोम का परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं है। इनके जो पावर प्ले के गेंदबाज मकलैनेगन, पी पी गुप्ता, डेथ में परविंदर अवाना, उसके बाद यहाँ पे टी परेरा है, ये परेरा आ गए, और इमरान खान। बट जनरली ना ये डेथ में आते नहीं है इमरान खान, ठीक है, वो आ गए, लेकिन जनरली डेथ के बॉलर नहीं है। डेथ के बॉलर इनके मकलैनेगन, पी अवाना और टी परेरा, ये लोग आपको दिख सकते हैं। अब देखो ये एंजेलो परेरा मैंने ये लास्ट मैच में आए थे, बट ये है कि ये प्रॉपर डेथ गेंदबाज नहीं है, इसलिए मैंने इनका नाम नहीं लिया। अब इनकी टीम से ना वैसे जिसको ठीक ठाक ओवर डालना चाहिए वो कौन कौन है, एक हरभजन सिंह हो गए, इमरान खान हो गए, परविंदर अवाना हो गए, उसके बाद अगर मिचेल मैक्लेनाघन महंगे साबित नहीं हुए तो ये चार आपको ठीक ठाक ओवर डालते हुए दिख सकते हैं।
पी गुप्ता, टी परेरा, वैसे इन, इन, ये लोग आपस में शेयर करेंगे चार ओवर, लेकिन अगर इनमें से कोई महंगा साबित होता है तो जो वो ओवर कटता है ना वो पी गुप्ता और टी परेरा के खाते में ही जुड़ेगा। एंजेलो परेरा का चांसेस नहीं रहता, बहुत रेयरली गेंदबाजी करेंगे, ठीक है। इनके ये बेंच प्लेयर्स है, ये देख सकते हो यहाँ पे, और ये इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स है। हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिलेगा, जो अच्छा स्टैट्स रखता है उसको हमने येलो कलर से मेंशन किया हुआ है। अब यहाँ पर ना आपको प्लेयर का स्टैट्स देखना कैसे, जैसे कि एंजेलो परेरा है, ठीक है, इनका ये एज है ब्रैकेट में। एज से क्या होगा कि आपको ये पता रहेगा कि किस प्लेयर की एज कितनी है तो उसकी फिटनेस कैसी होगी, ये आप अंदाज़ा लगा सकते हो। जैसे थर्टी थ्री के इनकी फिटनेस ठीक ठाक होगी, अभी रिसेंटली एल पी एल भी खेल रहे थे। Right hand batsman, left arm orthodox गेंदबाज, एक सौ पंद्रह, सॉरी ये एक सौ पंद्रह मैचेस की निन्यानवे इनिंग में दो हज़ार दस रन, पच्चीस का एवरेज है, वन नाइनटीन का स्ट्राइक रेट, और यहाँ पर आठ बार पचास किया। एक सौ पंद्रह मैच की इकतीस इनिंग में गेंदबाजी है, बीस विकेट निकाले। तो इस तरीके से आप हर एक प्लेयर का डिटेल में स्टैट्स देखते हुए चल सकते हो। जो अच्छा स्टैट्स रखते हैं उनको हमने येलो कलर से मेंशन कर दिया, जैसे यहाँ Corey Anderson, Thisara Perera, Colin de Grandhomme. तो इस तरीके से आपको पहचान में आ जाएगा, पहचान में आ जाएगा एक नज़र में कि किसका स्टैट्स कैसा है, और ज़्यादा दिक्कतें भी नहीं होंगी, एक नज़र में समझ जाओगे, ठीक है। इसके अलावा टेलीग्राम से नहीं जुड़े हो तो टेलीग्राम से जुड़ जाओ। वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। फटाफट जाओ, जुड़ जाओ, क्योंकि आफ्टर टॉस की अपडेट हम वहीं देते हैं। बार बार वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं हो पाता है। फ्री है बिल्कुल। वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। फटाफट जाओ और जुड़ जाओ। अब देखो हम बात करेंगे ट्रिपल एस यानी साउदर्न सुपर स्टार्स की playing eleven with recent score. इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है D Munaweera, Upul Tharanga, Ross Taylor, Chaturanga de Silva, Suranga Lakmal, Hamid Hasan और अब्दुल रजाक। अब परफॉर्मेंस देखो, डी मुनावीरा का डिसेंट परफॉर्मेंस है, गोस्वामी का भी डिसेंट परफॉर्मेंस है, चटरंगा डी सिल्वा ने अच्छा किया, लकमल ने अच्छा किया हुआ है, बाकी उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है इनकी टीम में किसी का, तभी इनकी टीम दो मैच हारी भी है। अब इनके जो बॉलर्स हैं वो देखें तो देखो, वैसे तो इनकी टीम ना अब्दुल रजाक का अच्छा यूज़ कर रही है, क्योंकि इनको अच्छी, ये लोग अच्छी ये अच्छी गेंदबाजी भी कर रहे हैं। उसके बाद सुरंगा लकमल इनके मेन तेज गेंदबाज हैं, उसके बाद हामिद हसन इनके दूसरे मेन तेज गेंदबाज हैं, और उसके अलावा अशोक डिंडा, ठीक है, ये चार इनके मेन बॉलर्स हैं। इसमें भी अशोक डिंडा अगर महंगे साबित होंगे तो ओवर कटेगा, ये तीन जब तक महंगे साबित नहीं होंगे ओवर नहीं कटेगा। पवन नेगी, ये आपको पावर मतलब पवन नेगी, विपुल शर्मा दोनों लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, तो ओवर कटता हुआ दिख सकता है, शेयर करते हुए दिख सकते हैं। मुनावीरा सामने उतने लेफ्ट हैंडर नहीं है, ऑफ स्पिनर है, तो हो सकता है ओवर कटता हुआ दिखे। तो इन तीनों के बाद और अशोक डिंडा के बाद ये लोग आपस आ, मतलब आपस में सिचुएशन वाइज जैसी सिचुएशन डिमांड करेगी वैसे ओवर्स ये लोग डिवाइड कर सकते हैं। इसके अलावा इनके पास Chaturanga de Silva left arm orthodox एक और ऑप्शन है, बट ऑलरेडी इनके पास तीन लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, विपुल शर्मा और पवन नेगी।
हाँ और अब्दुल रजाक, ये तीन ऑलरेडी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है तो शायद उनका यूज़ नहीं कर रहे हैं। अब इनमें से कोई एक ना खेले तो शायद उनका यूज़ हो जाए, ठीक है। ये बेंच प्लेयर्स है और ये प्लेयर वाइज स्टेट्स सेम उसी फॉर्मेट में, जिस फॉर्मेट में अभी मैंने आपको एम एन टी का स्टेट्स दिखाया, एज भी देख सकते हो प्लेयर का, किसने कितने मैच खेले, कितने रन्स बनाए, कितने का एवरेज है, कितने का स्ट्राइक रेट है, ये सब चीज़ें आप देखते हुए चल सकते हो। ईजिली समझ जाओगे किसका स्टेट्स कैसा है, किसका अच्छा है, किसका बुरा है। उसके लिए हमने कलर्स से मेंशन कर दिया, जो येलो कलर से मेंशनड है वो अच्छा स्टेट्स रखते हैं, ठीक है। अब दोस्तों हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ। कीपिंग सेक्शन में Robin Uthappa must pick, even captaincy material, क्योंकि विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं और इंपॉर्टेंट है बल्लेबाजी विकेट पे स्पेशली अच्छे खिलाड़ी हैं और अभी रिसेंटली क्रिकेट छोड़ा है तो उतना फिटनेस इशू भी नहीं होगा। उपुल थरंगा काफ़ी अच्छे खिलाड़ी है टेक्निक वाइज अगर आप देखोगे, लेकिन वही है स्ट्राइक रेट का थोड़ा इशू रहता है, तो अभी के लिए मैंने छोड़ा हुआ है। लेकिन टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज है, यदि बल्लेबाजी विकेट रहता है ना तो आप कंसीडर कर सकते हो थोड़ा रिस्क लेके। मैंने गोस्वामी को इसलिए लिया है क्योंकि एज भी इनकी छोटी है, फिटनेस इशू थोड़ा बेहतर होगा। अभी फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेला हुआ था रिसेंटली इसलिए, और विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं और टॉप ऑर्डर में भी आ रहे हैं, तो थोड़े बेटर ऑप्शन अगर आप वैसे अपॉर्चुनिटी वाइज देखोगे तो। चैडविक वॉल्टन हिट और मिस टाइप के प्लेयर, लास्ट मैच में शतक आया बट भरोसेमंद बिल्कुल नहीं है। मैंने फिर भी लिया हुआ है क्योंकि बताया जा रहा है कि ये वाले विकेट पे थोड़ा रन्स बन सकता है, लेकिन देखो अभी तक कोई मैचेस नहीं हुआ है, तो ये न्यूज़ हो सकता है कि वैसी भी हो जाए मिसलीड वाली, ठीक है। अभी के लिए मैंने लिया हुआ है, लेकिन अगर आफ्टर टॉस मुझे थोड़ी भी पता चली कि नहीं ये विकेट थोड़ा स्लो हो सकता है तो शायद मैं इनको छोड़ दूं और इनकी जगह किसी अदर प्लेयर को ले जाऊं, ठीक है। बैटिंग सेक्शन से वैसे मुझे कोई अच्छा प्लेयर लगा नहीं, मैंने हैमिल्टन मसाकाद्जा को लिया है। उसका एक रीज़न है क्योंकि यही टॉप ऑर्डर में आ रहे हैं और ये अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, लेकिन लास्ट मैच में ये रिटायर्ड हर्ट हो गए थे, तो अभी मुझे ये भी नहीं पता है कि ये इंजर इंजर्ड हुए हैं या क्या हुआ है, ठीक है, क्योंकि इनका कोई ऑफिशियली न्यूज़ भी नहीं आता है। तो अगर ये इंजर्ड होंगे तो नहीं खेलेंगे, और अगर जैसे कि ये उसमें मेंशन होते हैं सब्सटीट्यूट के तौर पे, तो शायद मैं इनको ना लूँ, तब मैं इनके जगह पे रॉस टेलर को लेके जाऊँ। हालांकि रॉस टेलर उतने अच्छे बल्लेबाज नहीं है इस समय, अपने समय के एवरग्रीन बल्लेबाज हैं। इस समय क्यों नहीं है? क्योंकि रिसेंटली इन्होंने क्रिकेट खेला हुआ है सुपर स्मैश में, बट बहुत ख़राब फॉर्म था, और अभी भी ऐसे मैचेस में भी इन्होंने जो लेजेंड्स के मैचेस लास्ट ईयर भी खेले थे कुछ खास फॉर्म नहीं था, तो मैंने छोड़, मैं ज़्यादा इन पे भरोसा नहीं कर पा रहा हूँ, इसलिए मसाकाद्जा को लिया। मोहम्मद कैफ की बल्लेबाजी काफ़ी नीचे भेज दी गई थी और नीचे और कोई उतना अच्छा ऑप्शन है नहीं। अब मान लो एक रिस्क, एक रिस्क मैं और भी ले सकता हूँ एंजेलो परेरा पे, क्योंकि रिसेंटली इनकी देखो एज थर्टी थ्री है, रिसेंटली इन्होंने एल पी एल क्रिकेट खेला हुआ है, तो वहाँ पे अच्छे नंबर्स है इनके, तो मैं शायद इनको लेके चले जाऊँ अगर मसाकाद्जा ना खेले या सब्सटीट्यूट के तौर पे मेंशन हुए तो, तो मैं मजबूरी वाला पिक या फिर कह सकते हो कि भेड़ चाल पिक रॉस टेलर को ना लेके परेरा को लेके चले जाऊँ। तो ये आफ्टर टॉस की बात है। T Perera must have pick रहेंगे क्योंकि देखो बैटिंग बॉलिंग दोनों ओवर्स का सिक्योरिटी नहीं रहेगा, लेकिन डेथ में आ सकते हैं, प्लस हिटिंग के लिए एनी टाइम प्रमोट, और अभी रिसेंटली एल पी एल वगैरह खेल रहे थे तो फिटनेस इशू भी नहीं होगा। डी मुनावीरा एक डिसेंट पिक, अच्छे पिक इसलिए मैं नहीं कहूँगा मस्ट have pick क्योंकि आ, सामने लेफ्ट हैंडर नहीं है और इनकी बॉलिंग के चांसेस कम है फिर।
और एज अ बल्लेबाज ये डिसेंट बल्लेबाज है, उतने अच्छे टी ट्वेंटी के बल्लेबाज नहीं है, क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहे हैं, डेट्स वाई मैंने टीम में लिया है। चटरंगा डिसिल्वा बॉलिंग नहीं कर रहे हैं, नहीं तो कप्तानी के बेस्ट मटेरियल, क्योंकि फिटनेस इशू काफ़ी अच्छा, लास्ट मैच में काफ़ी कम सिलेक्शन था, मैंने आपको बताया भी था इनको लो, और इनको जिस जिसने लिया होगा अच्छा परफॉर्मेंस किया, हमने खुद लिया था। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रहे, अभी ये गेंदबाजी नहीं डाल रहे हैं, लेकिन अगर मौका मिला, ठीक है, वैसे इनकी टीम में ऑलरेडी इनको मिला के चार लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स खेल रहे हैं, विपुल शर्मा भी हो गए, पवन नेगी भी हो गए, तो अभी के लिए मैंने क्या किया हुआ है, इनको एज अ बल्लेबाज के तौर पे ही लिया हुआ है। लेकिन अगर मुझे ज़रा भी ऐसा लगा कि इनकी टीम से एक दो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स कम खेल रहे हैं, तो शायद मैं इनको फिर वीसी भी कर दूं, स्पेशली इनकी टीम जब फर्स्ट बल्लेबाजी करे तब। कॉलिन डी ग्रांडोम उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाए, बट हाँ इनकी फिटनेस काफ़ी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि अभी रिसेंटली बीबीएल वगैरह खेल रहे थे, ये बॉलिंग नहीं डाल रहे बट कभी भी एक दो ओवर डाल सकते हैं, प्लस हिटिंग कर सकते हैं, इसलिए मैंने लिया है। पवन नेगी थोड़े एवरेज पिक रहेंगे, विपुल शर्मा भी थोड़े एवरेज पिक, क्योंकि गेंदबाजी का कोई सिक्योरिटी नहीं है, बल्लेबाजी काफ़ी नीचे है, ठीक है। उसके बाद बॉलिंग से हरभजन सिंह मस्ट have pick, देखो सामने लेफ्ट हैंडर्स भी है, ऑफ स्पिन बॉलर है, वैसे थोड़े मिस्ट्री टाइप के गेंदबाज हुआ करते हैं, बट विकेट टेकिंग नेचर है। सुरंगा लखमल अपनी टीम के मेन तेज गेंदबाज हैं, सेकंड इनिंग में भी मैं शायद इनको लेके चले जाऊं, लेकिन अगर अब्दुल रजाक प्लेइंग इलेवन में मेंशन होंगे तो मैं इनको जरूर लेके जाऊंगा, ठीक है। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स अपनी टीम के मेन गेंदबाज है, चार ओवर पूरे कर रहे हैं, that's why. उसके बाद परविंदर अवाना को लिया है, विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है, फर्स्ट इनिंग में डेथ में भी आ सकते हैं, परफॉर्मेंस अच्छा है। अगर आपको कॉलिन डी ग्रांडोम को नहीं लेना है या डी मुनावीरा को मुनावीरा के ऊपर रिस्क लेना है तो आप इमरान खान को लेके जा सकते हो, क्योंकि ये भी थोड़े रन्स बना लेते हैं और चार ओवर पूरे कर रहे हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, विकेट निकाल रहे हैं, ठीक है। तो स्पेशली जब इनकी टीम सेकंड इनिंग में बॉलिंग करेगी तो शायद मैं रिस्क ले जाऊँ मुनावीरा के जगह पे इनको लेके, या फिर आपको थोड़ा सेफ जाना है तो चट कॉलिन डी ग्रांडोम की जगह पे इनको लेके चले जाओ, वो आपकी चॉइस है और लोगों ने भी किया हुआ है। हामिद हसन अगर इनकी टीम पहले गेंदबाजी करे तो डेथ में आने के अच्छे खासे चांसेस है, विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है, और रिसेंटली डोमेस्टिक क्रिकेट भी खेले हुए हैं, तो ऐसा नहीं है कि मैच प्रैक्टिस नहीं है, ठीक है। मैक्लेनेगन काफ़ी महंगे साबित हो रहे हैं, लंबे समय से क्रिकेट भी नहीं खेले थे बीच में, तो मैंने छोड़ दिया है, लेकिन फर्स्ट इनिंग की गेंदबाजी में डेथ में आ सकते हैं, मिनी जीएल की टीम में ट्राई कर सकते हो। अब्दुल रजाक सेकंड इनिंग की गेंदबाजी में हो सकता है ये सब्सटीट्यूट के तौर पे मेंशन हो, बट आ सकते हैं, चांसेस ज़्यादा रहेंगे, तो इनको लेके जा सकते हो अगर थोड़ा भी स्पिन फ्रेंडली विकेट रहा तो। अशोक डिंडा उतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे, चाहे कोई भी इनिंग हो, महंगे साबित होते हैं मोस्टली टाइम। अभी के लिए हम टीम देख लेते हैं। तो अभी के लिए जो टीम हो रही है वो कुछ इस प्रकार से है, जहां पे कप्तानी मैंने रॉबिन उथप्पा, वाइस कप्तानी मैंने तिसारा परेरा। देखो और कोई अदर ऑप्शन मेरे को दिख नहीं रहा है अच्छा कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का। ये दत्त में आ सकते हैं, हिटिंग के लिए एनी टाइम प्रमोट हो सकते हैं, फिटनेस भी ठीक ठाक है, इसलिए मैंने इनको किया, ये विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं। इसके अलावा अगर आप चाहो तो डी मुनावीरा का कर सकते हो, बट इनकी गेंदबाजी का सिक्योरिटी थोड़ा कम है, क्योंकि हो सकता है कि सामने लेफ्ट हैंडर नहीं है उतने ज़्यादा, तो इनको गेंदबाजी ना मिले। बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहे हैं, डेट्स वाई मैंने बता दिया। उसके अलावा चटरंगा डिसिल्वा फर्स्ट बल्लेबाजी में अगर ये गेंदबाजी कर गए तो विकेट भी लेके जा सकते हैं, फिटनेस ऑलमोस्ट अच्छा है, तो इन तीनों को मैं ज़्यादा सजेस्ट करूंगा, आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। डी मुनावीरा अगर लेफ्ट हैंडर होते या स्पिन के लिए अच्छा विकेट हो तो कर सकते हो।
इसके अलावा देखो इस टीम में मैंने आपको समझाया है कब किस तरीके से आपको चेंजेस करना है, अकॉर्डिंगली कब किस प्लेयर की इंपॉर्टेंस बढ़ेगी, कब किसकी घटेगी, उसके अकॉर्डिंग चेंजेस करना है। बस आपको प्लेयर्स जो मैच कंडीशंस पता होनी चाहिए, जो मैं आफ्टर टॉस बताता हूँ टेलीग्राम पे, तो टेलीग्राम से जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, फटाफट जाओ जुड़ जाओ, इंपॉर्टेंट है। अब वहाँ पे अपडेट मिल जाएगी, वीडियो में आपको सारे पॉइंट्स समझाए गए हैं, दोनों को मर्ज करो, खुद से अपनी बेहतर टीम बनाओ। देखो आप किसी की टीम कॉपी नहीं कर, करोगे, फिर खुद से टीम बनाओगे, वही चीज़ मैं चाहता हूँ। बाकी ये स्मॉल लीग की टीम है, ग्रैंड लीग के लिए आप ये कुछ प्लेयर्स हैं, गोस्वामी, थरंगा, विपुल शर्मा, इमरान खान, मकलेनिगन और रजाक, इन लोगों को एज प्लेयर रोटेट करो जिसके ऊपर भी कॉन्फिडेंट नहीं हो। जैसे डी ग्रांडोम की जगह पे मैंने बोला आप दो रजाक को हम लेके जा सकते हैं, इमरान खान को ले सकते हैं, जिस तरीके से समझा है एज प्लेयर रोटेट करो। ये जो कैप्टन वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन बताया, इनमें Harbhajan Singh, de Grandhomme, Chadwick Walton और एक दो मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा। तो उन लोगों को captain vice captain as captain vice captain rotate करो, आपकी ग्रैंड लीग की टीम बन सकती है, ठीक है। और ये स्मॉल लीग की टीम है, इसे ग्रैंड लीग में मत लगाना। और फाइनल अपडेट के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में। तो फटाफट जाओ जुड़ जाओ, और वीडियो से कुछ सीखा है तो लाइक जरूर करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।